अस्सलाम वालेकुम, my self SIR DANISH और आप सबको खुश आमदीद मेरे चैनल पे। जैसे कि मैंने तीन वीडियोस बना ली थी, एक प्रोकैरियोट्स पे बनाई थी, दूसरा सेल को थोड़ा डिस्कस, डिस्कस कर दिया था हमने। तो मैंने सोचा आज कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक ले और जो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो, जिसमें मोस्टली बच्चों को मुश्किल होती है। तो आज मैं आपके सामने लाया हूँ NUCLEUS। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं NUCLEUS से। लेकिन उससे पहले एक बात, जो भी चीज़ मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊँगा वो SINDHI में भी होगी, URDU में भी होगी। पहले मैं उसको URDU में बताऊँगा, उसके बाद SINDHI में बताऊँगा, क्योंकि मैं खुद SINDHI हूँ बेसिकली हैदराबाद का, और I am working as a biology teacher. तो ये जो मैंने NUCLEUS यहाँ पे लाया हूँ, इसका कोई स्टैंडर्ड नहीं है। स्टैंडर्ड का मतलब ये नहीं कि ये आम है, नहीं। एक होता है स्टैंडर्ड कि ये बच्चा नाइन्थ का है, ये टॉपिक नाइन्थ के लिए है, ये बच्चा फर्स्ट ईयर का है, ये बच्चे टॉपिक फर्स्ट ईयर के लिए, नहीं। ये जो NUCLEUS है ये फर्स्ट ईयर वाले के भी, उसके लिए भी सेम रहेगा और नाइन्थ वाले के लिए भी सेम रहेगा, क्योंकि मेरा पढ़ाने का तरीका ऐसा होता है, मैं अपने बच्चों को पढ़ाता हूँ तो चीज़ को एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे कि उसका कॉन्सेप्ट जो है ना क्लियर हो जाए। जो वीक होती है ना वो हमारी सोच होती है, हम खुद नहीं होते। तो आइए स्टार्ट करते हैं, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। सबसे पहले NUCLEUS की डिस्कवरी मालूम होना लाजमी है। NUCLEUS को रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवर किया 1831 में। ये एक फैक्ट है कि चाहे प्लांट हो या एनिमल हो, दोनों में NUCLEUS को डिस्कवर रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। ठीक है। NUCLEUS का दूसरा नाम है ब्रेन ऑफ सेल, और एक और नाम भी दिया गया है control centre of cell. Brain of cell इसलिए कहते हैं क्योंकि NUCLEUS सारे सेल की एक्टिविटी को क्या करता है, कंट्रोल करता है, हैंडल करता है। इसलिए हम, जैसे हमारी बॉडी है, ये हमारा सेल है सारी बॉडी, लेकिन उसको जो कंट्रोल कर रहा है मेरा ब्रेन कर रहा है। मेरा ब्रेन मेरे बाजू को हुक्म दे रहा है ऊपर करो, बाजू ऊपर हो रहा है। मेरा ब्रेन मुझे हुक्म दे रहा है मैं बात करूँ, मैं बात कर रहा हूँ। तो एक छोटा ब्रेन सारी बॉडी को कंट्रोल कर रहा है। सेम गोज फॉर NUCLEUS, एक NUCLEUS सारे सेल को कंट्रोल कर रहा है, इसी वजह से उसे ब्रेन ऑफ सेल कहते हैं। डिस्कवरी का आपको पता चल गया। अगर मैं एक कॉन्सेप्चुअल सिंपल बेसिक डेफिनेशन की बात करूं तो हम NUCLEUS को एक बेसिक डेफिनेशन के मुताबिक पढ़ेंगे कि it is the membrane, double membrane bound organelle which possess genetic material. एक ऐसा ऑर्गेनल है जो डबल मेम्ब्रेन है, क्यों है, कैसे है, वो पढ़ेंगे अभी। उसके अलावा इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल मौजूद है।
अब ये जेनेटिक मटेरियल क्या है? जेनेटिक मटेरियल हकीकी एक ख़जाना है जिसकी वजह से NUCLEUS को इतना फेम मिला, इतनी इम्पोर्टेंस मिली। वो भी पढ़ेंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता, धीरे धीरे से, जल्दबाजी कोई नहीं है। ये एक लेक्चर नहीं है, इसका पार्ट टू भी आएगा, पूरी डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिखी है NUCLEUS की कि nucleus is the most important component of cell which carries genetic material. Genetic material हम डीएनए आरएनए को बोलते हैं। खैर आरएनए को तो हम ये बाद में जो है ना NUCLEUS से ट्रांसफ़र हो जाता है साइटोप्लाज्म में। NUCLEUS के अंदर डीएनए रहता है जिसे हम कहते हैं जेनेटिक मटेरियल। इसको जेनेटिक मटेरियल क्यों कहते हैं ये थोड़ा मैं आपको आगे फ्लो के साथ पढ़ाऊँगा। अगर मैं देखूं कि NUCLEUS के अंदर, NUCLEUS में कुछ कंपोनेंट्स मौजूद है जिसमें NUCLEUS को डिवाइड किया गया है, ठीक है। सबसे पहले जो चीज़ NUCLEUS में इम्पोर्टेंस रखती है वो है आपका न्यूक्लियर इन्वेलप या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ये न्यूक्लियर इन्वेलप, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है? ये एक दीवार है NUCLEUS के सराउंडिंग में, एक ऐसी दीवार जो NUCLEUS को प्रोटेक्ट करती है। प्रोटेक्शन का मतलब है कि ये सिलेक्टिवली परमिएबल है। जैसे हर मुल्क की आर्मी होती है ना, किसी भी गैर को अंदर आने नहीं देती, इसकी भी एक अपनी आर्मी है। जैसे हमारे अंदर आर्मी है इम्यून सिस्टम, ठीक है, लेकिन इम्यून सिस्टम से पहले हमारे सेल, हर एक सेल के पास एक, एक अपना एक बॉर्डर है, उस बॉर्डर को हम बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। तो यहाँ पर भी एक, एक बॉर्डर है जिस बॉर्डर को हम बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जो सेल मेम्ब्रेन है वो सेल का बॉर्डर है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो किसका बॉर्डर है? NUCLEUS का बॉर्डर है। इस बॉर्डर के बीच वाले स्पेस को हम बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस। ये जो रेड कलर का आपको नजर आ रहा है ना बीच वाला स्पेस, इसको हम बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस, ठीक है, स्पेस बिटवीन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की अगर कंपोजिशन की बात करूं तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी सेल मेम्ब्रेन की तरह लिपिड्स का बना हुआ होता है। अगर मैं कहूं कि जो सेल मेम्ब्रेन में लिपिड्स होता है उसे हम फास्फोलिपिड कहते हैं, तो उसमें कोई गलत बात नहीं। यहाँ पर भी फास्फोलिपिड ही हेल्प करते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को बनाने में, ठीक है। उसके अलावा न्यूक्लियर का जो काम है, सपोर्ट के अलावा, प्रोटेक्शन के अलावा, ये जो है NUCLEUS का शेप मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। जब मैं, मैंने क्या किया, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को थोड़ा जूम आउट किया तो मुझे एक चैनल मिले, ऐसे एक इसके इनके बीच में एक स्पेस मिला। ये आपको स्पेस नज़र आ रहा होगा, ये स्पेस, इस स्पेस को मैंने नाम दिया है न्यूक्लियोपोर्स। न्यूक्लियोपोर्स को आप चैनल्स भी कह सकते हैं और ये बने हुए होते हैं न्यूक्लियोपोरिन प्रोटीन के, जिसमें 30 प्रोटीन इन्वॉल्व होते हैं। उन 30 प्रोटीन में से आपको न्यूक्लियोपोर्स बनते हैं। ये न्यूक्लियोपोर्स एज अ चैनल काम करते हैं। चैनल का मतलब है ट्रांसपोर्टेशन करवाते हैं। देखिए, पहले आपका जो आरएनए है ना, वो NUCLEUS के अंदर होता है, फिर वो ट्रांसफ़र हो जाता है साइटोप्लाज्म के अंदर। ये ट्रांसपोर्टेशन कैसे हुई? क्योंकि NUCLEUS के अंदर एक छोटे गेट्स होते हैं, दरवाजे होते हैं, जिनकी वजह से चीज़ें NUCLEUS से साइटोप्लाज्म में ट्रांसफ़र करती है। राइबोसोम्स भी ट्रांसफ़र करते हैं साइटोप्लाज्म में, क्योंकि राइबोसोम्स को बनाने वाली फैक्ट्री जो मौजूद है ना, वो NUCLEUS के अंदर मौजूद है, जिसको हम न्यूक्लियोलस कहते हैं। ये याद रखिएगा, न्यूक्लियोलस नॉन मेम्ब्रेन बाउंड है, इसकी कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये राइबोसोम्स बनाने में हेल्प करता है, जिसको हम बोलते हैं फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स। ठीक है, उन राइबोसोम्स को ट्रांसपोर्ट करने में भी जो चीज़ हेल्प करवाती है वो हमारे हैं न्यूक्लियोपोर्स। आपका न्यूक्लियर इन्वेलप भी क्लियर हो गया और न्यूक्लियोपोर्स भी क्लियर हो गए। उसके बाद जो चीज़ है हमारे पास इंपॉर्टेंट, वो है न्यूक्लियोप्लाज्म। मैंने आपको बोला था कि न्यूक्लियोप्लाज्म जो है एक ख़जाना है जिसके अंदर बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें मौजूद है, आरएनए, डीएनए, प्रोटीन, राइबोसोम्स। अगर मैं इन सबको एक ही नाम दूं एक फ्लूइड के मुताबिक, तो मैं उस एक नाम को बोलूँगा न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म का दूसरा नाम है कैरियोप्लाज्म। शायद वीडियो आपको सही नज़र नहीं आ रही, अब सही है। न्यूक्लियोप्लाज्म का दूसरा नाम है कैरियोप्लाज्म। ये क्या है? ये किसी चीज़ से बना होता है? न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर आपके पास आपके न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं और न्यूक्लियोटाइड्स हम बोलते हैं डीएनए और आरएनए को, ठीक है, जिनको हम पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स बोलते हैं। ये क्या होते हैं ये आगे पढ़ेंगे, ठीक है। जब ये न्यूक्लियोटाइड्स, एंजाइम्स और वाटर जो है पानी मिलकर काम करेंगे NUCLEUS के अंदर, उसको हम बोलेंगे न्यूक्लियोप्लाज्म। इस न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर कुछ बाल नुमा शक्लें मौजूद होती हैं जो बिल्कुल भी विजिबल नहीं होती। वो बाल नुमा चीज़ें जब बिल्कुल भी विजिबल ना हो, बहुत कम नज़र आए, बहुत थिन हो, उन थिन बाल नुमा चीज़ों को हम बोलते हैं क्रोमेटिन मटेरियल। इस क्रोमेटिन मटेरियल में ही अंदर जो आपको चीज़ें मिलेगी वो होगा डीएनए, आरएनए वगैरह पड़े होंगे। सर फिर क्रोमोसोम्स क्या चीज़ है? बेटा क्रोमोसोम्स ये जब क्रोमेटिन मटेरियल डिवीजन के बाद विजिबल हो जाता है उस विजिबिलिटी के बाद हम इसको बोलते हैं क्रोमोसोम्स। अगर वो प्रॉपर विजिबल नहीं है, मोटा नहीं है, थिन है, सही से नज़र नहीं आ रहा, उसको हम बोलेंगे क्रोमेटिन मटेरियल। लेकिन वो विजिबल नज़र आ रहा है, प्रॉपर नज़र आ रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे? क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स प्रोटीन और डीएनए का बना हुआ होता है, क्योंकि आपको पता है NUCLEUS के अंदर डीएनए और प्रोटीन मौजूद होता है। कौन सा प्रोटीन? हिस्टोन प्रोटीन। वो आगे पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे, मैंने आपको बोला है इसका दूसरा पार्ट भी आएगा। आपका न्यूक्लियर एनवेलप क्लियर हो गया, न्यूक्लियोपोर्स क्लियर हो गए और न्यूक्लियोप्लाज्म क्लियर हो गया। ठीक है, न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर वाटर के साथ साथ आयंस भी होते हैं। आयंस का काम क्या है? स्टेबिलिटी प्रोवाइड करना। ठीक है, उसके बाद अब मैं आऊँगा एक इंपॉर्टेंट चीज़ के पास जो आपको समझना लाजमी है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो रीजन है इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म का मतलब है फ्लोर ऑफ सेल, और इसके अंदर फ्लूइड मौजूद होता है। जो फ्लूइड सेल में मौजूद हो उसे हम बोलेंगे साइटोप्लाज्म, और साइटोप्लाज्म को हम कहते हैं होम ऑफ रिएक्शंस। यहाँ पे बहुत रिएक्शन होते हैं सेल के, एनर्जी बनना, प्रोटीन्स वगैरह का तोड़ फोड़ होना, सारे जो सेल के रिएक्शन होते हैं ना वो साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होते हैं। ठीक है, प्लांट्स के अंदर तो साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत चीज़ें होती है, एनिमल्स और प्लांट तो दोनों में रिएक्शंस करवाता है। ठीक है, जब मैं साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म की बात करूंगा, जब मैं इन दोनों को इकट्ठे होने की बात करूंगा तो मैं इनको एक और नाम दूंगा जिसको कहूंगा प्रोटोप्लाज्म। और ये प्रोटोप्लाज्म ही सेल का लिविंग पार्ट है। Without protoplasm your cell is nothing, your cell won't survive. Nucleoplasm और साइटोप्लाज्म मिलकर सेल को बनाते हैं। तो ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि अगर साइटोप्लाज्म मिस हो गया या न्यूक्लियोप्लाज्म मिस हो गया तो सेल सर्वाइव नहीं करेगा। उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इसका पार्ट टू बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूंगा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, न्यूक्लियर जो इन्वेलप है उसका एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि न्यूक्लियर इन्वेलप प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में फ़र्क ज़ाहिर करता है। अगर आपको मालूम हो, मेरे पिछला लेक्चर देखा हो आपने, तो मैंने उसमें आपको वाज़ेह बताया है कि न्यूक्लियर इन्वेलप प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में फ़र्क ज़ाहिर करता है। कैसे फ़र्क ज़ाहिर करता है, मैं इसको थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। ठीक है, जो भी यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं, जैसे प्लांट हो गया, एनिमल हो गया, प्रोटिस्टा या फंजाई हो गया, उनके अंदर न्यूक्लियर इन्वेलप लाजमी होता है, क्योंकि हमने पढ़ा है प्रोकैरियोट्स वो सेल होते हैं जिनके अंदर प्रॉपर NUCLEUS हो, और प्रॉपर NUCLEUS का मतलब है कि NUCLEUS के साथ प्रॉपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होनी चाहिए, इसलिए हम उनको बोलते हैं यूकैरियोट्स, मतलब ट्रू NUCLEUS. और प्रोकैरियोट्स के पास प्रॉपर NUCLEUS नहीं होता, इनके लिए उनको हम बोलते हैं फाल्स NUCLEUS, और उनके NUCLEUS को हम न्यूक्लियाइड बोलते हैं। I hope ये भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इसका दूसरा पार्ट आएगा जिसमें हम पढ़ेंगे क्रोमोसोम्स, डीएनए, आरएनए, इसके अंदर बहुत सी और चीज़ें हैं, हिस्टोन प्रोटीन, न्यूक्लियोसोम्स। पार्ट टू में इंशाल्लाह हम पूरे NUCLEUS को कवर करेंगे। अगर अभी भी आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई होगी तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं इसको फिर से रिपीट करूँगा। ठीक है, अपने दोस्तों से शेयर करें, क्योंकि नॉलेज को शेयर करना सदका जारिया है। फाइनेंशियल आजकल पेरेंट्स बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, महंगाई बहुत हो गई है, फीसें बहुत हाई हो गई है, कोर्स बहुत महंगे हो गए हैं। सो दैट्स नॉट पॉसिबल कि एक, एक घर में चार चार बंदे जो है ना पढ़ें। तो अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो अवेल करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अभी मैं इसको थोड़ा आपको सिंधी में समझाऊंगा। जीअं त बाबा अॼु असां NUCLEUS पढ़ियोसीं, NUCLEUS खे डिस्कवर कयो हुयो रॉबर्ट ब्राउन अरिड़हं सौ एकटीह में। NUCLEUS जो ॿियो नालो आहे ब्रेन ऑफ सेल या त control centre of cell. NUCLEUS जे अंदरि टे खां चारि शयूं असांखे मिलंदियूं आहिनि। सभ खां पहिरियाँ हूंदी आहे न्यूक्लियर इन्वलप, जंहिंखे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बि चइबो आहे, जेका डबल मेम्ब्रेन हूंदी आहे ऐं ठहियल हूंदी आहे फॉस्फोलिपिड्स जी, जंहिंजो कमु आहे NUCLEUS जी प्रोटेक्शन करणु ऐं उनखे प्रॉपर स्ट्रक्चर ॾियणु। इन NUCLEUS जे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जे बराबरि में तव्हांखे नंढा नंढा गेट्स मिलंदा, डोर्स टाइप स्ट्रक्चर जा। इन गेट्स ऐं डोर्स खे चइबो आहे न्यूक्लियोपोर्स, जेके टीह न्यूक्लियोपोरिन प्रोटीन सां मिली करे ठहंदा आहिनि। इन न्यूक्लियोपोरिन न्यूक्लियोपोर्स जो कमु आहे ट्रांसपोर्टेशन। सर छा जी ट्रांसपोर्टेशन? पुट तव्हांजो डीएनए हिते मौजूदु आहे, तव्हांजा राइबोसोम्स हिते मौजूदु आहिनि, तव्हांजो प्रोटीन हिते मौजूदु आहे। असां पढ़ियो आहे राइबोसोम्स साइटोप्लाज़म में हूंदा आहिनि, ईअं न आहे पुट। पहिरियाँ राइबोसोम्स NUCLEUS जे अंदरि हूंदा आहिनि, पोइ ट्रांसफ़र थी वेंदा आहिनि साइटोप्लाज़म जे अंदरि। कीअं थिया, छा वजह हुई? छो जो उन जे अंदरि न्यूक्लियोपोरिन्स हुया, जंहिंजे ज़रिए हू ट्रांसफ़र थी विया साइटोप्लाज़म में। राइबोसोम्स ठहनि हिते था, अची था वञनि केॾी महिल एंडोप्लाज़मिक रेटिकुलम में, रफ एंडोप्लाज़मिक रेटिकुलम थी थो वञे, केॾी महिल फ्लोटिंग था कनि, त उहे राइबोसोम्स हिते कीअं आया? न्यूक्लियोपोर्स जी वजह सां। ठीकु आहे पुट, इहे ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कंदो आहे। उन खां पोइ असां पढ़ियोसीं न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म हिकिड़ो NUCLEUS जो फ्लूइड आहे जंहिंजे अंदरि D N A, R N A, protein, enzymes वग़ैरह मौजूदु आहिनि। इहो फ्लूइड जेको आहे NUCLEUS खे प्रॉपर स्टेबिलिटी प्रोवाइड कंदो आहे, NUCLEUS खे फंक्शनिंग खे मेंटेन कंदो आहे ऐं उन सां गॾो गॾु उनखे शेप ऐं मोबिलिटी प्रोवाइड कंदो आहे। ठीकु आहे। न्यूक्लियर इनवलप जे अंदरि हिकिड़ो स्पेस नज़र अचे थो, ही इन स्पेस खे चइबो आहे peri nuclear space. A space between nuclear membrane is known as peri nuclear space. छो जो तव्हांखे ख़बर आहे त जेका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आहे उहा सेमी परमेबल आहे या सिलेक्टिवली परमेबल आहे, मतिलबु हर शइ खे अंदरि न आणींदी, त इन जी स्टेबिलिटी जे लाइ बि इन स्पेस जो हुजणु लाज़मी आहे। ठीकु आहे पुट। उन खां पोइ असां क्रोमेटिन मटीरियल पढ़ियोसीं। क्रोमेटिन मटीरियल जे अंदरि हिकिड़ो मिक्सचर आहे, हिकिड़ो ख़ज़ानो आहे जंहिंजे अंदरि D N A, R N A, protein वग़ैरह मौजूदु आहिनि। डिवीज़न खां पोइ क्रोमोसोम्स थी वेंदो आहे। जॾहिं डिवीज़न खां पहिरियाँ इहे नॉन विज़िबल हुजनि, ज़ाहिर न थियनि, थिन हुजनि, त उनखे असां क्रोमेटिन चवंदासीं। अगरि उहे डिवीज़न खां पोइ विज़िबल थी वञनि, ज़ाहिर थी वञनि डिवीज़न जे दौरान ई, त उनखे असां छा चवंदासीं? क्रोमोसोम्स चवंदासीं। क्रोमोसोम डी एन ए ऐं प्रोटीन जो ठहियल हूंदो आहे। ठीकु आहे बच्चा। उन खां पोइ असांखे पढ़ियोसीं त इहो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो वॾो इंपॉर्टेंट रोल हूंदो आहे प्रोके यूकैरियोट ऐं प्रोकैरियोट सेल्स जे अंदरि फ़र्क़ु ॿुधाइण में। जेके यूकैरियोट्स हूंदा आहिनि उन्हनि वटि प्रॉपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हूंदी आहे ऐं जेके प्रोकैरियोट्स हूंदा आहिनि उन्हनि वटि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नाहे हूंदी। अॼु लाइ एतिरो काफ़ी आहे। दुआउनि में यादि। अल्लाह हाफ़िज़।